एरफोर्स एक्सवाई नेवी एससार डवले कोस्टगार्ड यह आप सब एक्जाम के लिए बेस्ट वीडियो यहां पर बताई जा रही है यहां पर एससे म्टेस कुछ अलग नहीं है वो भी आप यहीं से देख सकते हैं यह सारे कोशन्स वो हैं जो एक्जाम में आ चुके हैं यहां पर बात कीजा रही है कि वी वॉजड दा बास्केट मेकर एंड रियलाइज दाट ही वस प्रोफिशेंट एट इस क्राफ्ट अब आपको एक चीज समझ लीना है कि यह प्रोफिशेंट जो लिखा हुआ है इस प्रोफिशेंट की जगह पर क्या आ सकता है समझ में आ ग विशेकारे में एक लंबा अन्वव होता है दूसरी बात एक चीज और समझ लीना है यहां पर कि यह जो अंड लाइन किया हुआ प्रोफिशेंट बर्ड है देखो प्रोफिशेंट का मतलब यहां पर समझा दिया उसने काफी ज्यादा अन्वव उसके प्राप्त हो तो वहा इसके बाद प्रोफिशन क्या रहा बताओ ऐट आ रहा है इस से हमें एक चीज मालूम चलती है कि पास्ट मास्टर के बाद ही एट आता है तो मैंने एकदम दो-दो तरीके से चेक कर लिया कि अगर मैं इस जगे पास्ट मास्टर लिखूँगा तो इसके बाद जो यहां पर लगांगे तो उसके बाद को और आपक से काफी अनवव हो तो वेटरन के साथ आने वाला जो proportion होता है वो in होता है ना के at तो देखो sir मैंने आपको ये पूरे options यहाँ पर आपको एक दम expose कर दिये बिलकुल नंगे करके समझा दिये समझ भागया मतलब सारी questions को मैं समझाते जारा हूँ आपके कोई doubt नहीं रहना चाहिए यहां से आप copy कर लिजे कुछ भी समझ लिजे आप मतलब आगे देखो 30 questions कि a person who moves from one place to another place especially in order to find work यानि एक व्यक्ति जो एक जगे से दूसरी जगे गूमता फिरता रहता है किस जगे कि उसे कोई काम मिल जाए ठीक है आप देखो जैसे आपको पता है आप अपने घर से आप कोचिंग जाते हैं लेकिन आपका इंडारेक्टी जो मोटेव होता है वो एक नौकरी लेना है बहुत अच्छी बात है पड़ाई लिखाई करो नौकरी जरूर मिल जाएगी अब उस व्यक्ति को क्या उसको बोलते हैं माइग्रेंट क्या बोलते हैं मेग्रेंट बोलते हैं जो व्यक्ति किसी जॉब के जॉब के बारे में मतलब इदर उदर घूमता फिरता है कि भाईया कोई जॉब दे दो तो वह काम करता है मैनत करता है और उसको जॉब मिल जाता है तो उसे बोलते हैं अच्छा माइग्रेंट जो होता है न वो क्या होता है रोजगार की तलास में एक जगे से दूसरे स्थान पर गूहने वाला उसे प्रवाशी उसे बोलते हैं तुम माइग्रेंट हो जाएगा एक चीज देखो डॉमी साहिल का मतलब होता है जहां परहते हैं निवास इस्थान क करने वाला तो मडर हो जाएगा तो भाई की हत्या हो गई अब उसको बोलते क्या है वह चीज़ आपको समझ लेनी है देखो सुनो बहिए कि बहुते हैं उसे फ्रेट्री साइड यह साइड वाले मैक्जिमम पूछे जाते हैं एक होता है पेट्री साइड पेप मतलब पापा तो पिता की हत्या करने वाला होमी साइड मानव की हत्या करने वाला एक होता है जैनो साइड जैनो साइड होता है किसी जाती समुदाय की हत्या करने वाला समझ में आ गया सारे कोशन से आपको समझा है 34 में कि जो liaison दे रहा है ना liaison की यहां पर एकदम सही spelling बताना है liaison का मतलब होता है किसी से संपर्ग करना तो यहां पर देखो spelling हो जाएगा L I A I S O N तो यह देख लो किसमें L I A वाला किदर है यह देखो L I A देख लिए चेक कर लिजेगा यहां पर किसमें मिल रहा है डी वाले मिल रहा है तो L I A I S O N तो liaison का मतलब होता है किसी से संपर्ग एक और देखो decident तो decident मैं आपको समझ जो बंसज होते ना एक दूसरे को बंसज उससे decident बोलते हैं तो decident अभी समझना है यहां पर इसका PDF आपको प्रोवाइड कर देजागा चिंता मत करेगा अभी फ्लाल में आपको मैं और questions यहां पर बता देता हूं जो जो important है वही मैंने यहां पर लिए हैं एक बार आप recap कर लेते हैं questions को यहां पर समझ लेना है कि अगर कभी भी बीच में लेस्ट आजाए तो लेस्ट के बाद जो model लगता है वह शूड़ लगता है क्या लगता है शूड़ लगता है इतना आपको समझ माया कर नहीं आया तो में की जगे पर शूड़ हो जाएगा दूसरे वाले में यह समझना है आपको कि देखो यहां पर यह जो डूड़ो है न और समझ लिजेगा कि रीपांट रीपांटेड के बाद जो प्रेपोजिशन आता है वह और आता है तो जब अच्छा एसोश्यट का आपको सिनोनियम बताना है यह सारे कोशल्स हो है जो अलड़ी में डिसकस कर चुका हूं बट पिर भी आप एने एक बार देख लीजएगा एसोशेट का मतलब होता है connect करना ठीक है आगे देखो quam qalm का मतलब होता है scripler संकोच मैंने यह सब कुछ बता रखा है एक बार आप देख लीजेगा contiguous contiguous का मतलब होता है जोड़ना ad joining मतलब यहां पर एकदम सही हो जाएगा अब आपको यह opposite बताना है internal इंजीनियस का मतलब यह आपको समझें चार दे रखें अब चार में से क्या हो सकता है gor highway Came do बता क्या होता स्टूपेड यां पर यहां पर आफ डेय डाइवर्ट्वर का समझ लेना है इसका मतलब होता है अलग प्रकार का तो इसका उलटा है क्या हो जाएग लाइग कनवर्ज एक ही और मतलब एक ही विंदू की तरफ एक ही टाइप का त्यों जाएगा आगे बढ़ जाते हैं स्टिनेस्टर यह पूछा गया स्टिनेस्टर का मतलब होता है जो अशुब यानि के जो मनहूस उल्टा क्या हो जाएगा और स्पीसियस इसका उल्टा हो जाएगा आ आगे देखो एक्ट ओं दा स्कूर का मतलब होता है मानदारी तो Anesti यह पर सही हो जाएगा आगे देखो तो रेली इंदा सूप ठीक है इंदा सूप का मतलब समझ लेना है इसका मतलब होता है इन डीप ट्रवल कटिन परिश्टारियों से गिराड़ है तो यह उस जाएगा बी वाला एक दम सही आंसर हो जाएगा सिर्फ रिबीजन करवाई जा रहा है समझाए नहीं जा रहा है कि डिस्प्यूटिंग ओबर पैटी पॉइंट चोटे चोटी चीजों के उपर जगड़ा वगड़ा आगे एक चीज और समझ लेना है कि बीच में देखो क्रेक्टिड करेक्शन आ रहा है इफ का तो इसके बाद भी पास्ट आएगा तो पास्ट किसमें होगा बर्व में त आते हैं आगे आपको समझ लेना है कि आपर प्रोफिशंट की जगह पर इनमें से क्या सकता है तो प्रोफिशंट के बाद आ रहा एट तो सिर्फ पास्ट मास्टर यानि जिसके पास काफी बड़ा अन्वव उसे बोलते हैं पास्ट मास्टर तो हमको इतना तो पता है कि भा इन चल रही है देखो एक्सपर्ट के बाद इन आता है वेटेजन के बाद इन आता है प्रोफिशंट के बाद इन आता है लेकिन पास्ट मास्टर है जिसके बाद एट आता है इसका मतलब स्थी वाला एकदम सही हो जाएगा आगे देख लिएगा आगे और भी अच्छे और जो मानफ की हत्या कर दे वो homicide और कुसी जाती धर्म की हत्या करने वाला उसे जैनोचाइड बोलते हैं अब इनमें आपको समझना है कि इनमें कौन सी spelling सही और कौन सी spelling गलत है यह आपको आना चाहिए चाटना दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको revision भी करवा दिया ज्यादा टाइम भी नहीं लिया आपका revision बाकी जितने भी इसके और भी पार्ट काफी सारे questions पेपर हैं जो repeat हुए questions अलग-लग exams में उनको आप एक बार जरूर देख लिजेगा बाकी जितना में आपको करवा रहा हूं सारे questions repeat हुए आप यह प्रैक्टिस एड लगाते हैं तो आपको यह questions आपको मिलते होंगे और आप मुझे बता सकते हैं कि जब से आपने हमारी वीडियो यह देखना स्टार्ट किया उसके बाद कुछ बदलाब हुआ कुछ चेंज हुआ कि नहीं हुआ